गीता दीदी आपसे मेले में मिलकर बहुत अच्छा लगा मैंने डिजिटल डिवाइसों के बारे में वास्ता में बहुत कुछ सीखा है धन्यवाद रोहन ये मेरे लिए खुशी की बात है मैं जानता हूँ कि इंटरनेट आज कल बहुत उप्योगी है मेरी इच्छा है कि आप मुझे इंटरनेट के विशे में और सिखाने के लिए कुछ और समय निकाले हम मैं देखती हूँ मैं कल खाली हूँ कल मैं तुम्हारे घर जरूर आउंगी और इंटरनेट के बारे में सिखाऊंगी वाँ ये आपकी महानता है निश्चित रूप से मैं अपने घर पर आपका इंतजार करूँगा ठीक है तुकल मिलते हैं हाई दीदी प्रिपे अंदर आईए मैं बहुत कुशी कि आप मेरे घर आईए मैंने वादा किया था अब मुझे अपना कंप्यूटर दिखाओ दीदी आपने खाता कि आज कर लगबग सभी जगा कंप्यूटर का प्योग किया जाता है और यह हमारे जीवन को और असान बना देता है या आप मुझे इंटरनेट की बारे में और अधिक बता सकती है बिल्कुल रोहन मैं तुम्हारी सहायता के लिए आज यहां हूँ पहले मुझे यह समझाने दीजे कि इंटरनेट क्या है इंटरनेट विश्व व्यापी नेटवर्क है जो संसार भर के करोडों कम्प्यूटरों को जोडता है इंटरनेट विश्व भर के लोगों को संचार करने तथा सूचनाओं व आखडों का आदान प्रदान करने की अनुमती देता है इंटरनेट की द्वारा आप कोई सूचना या संदेश सेकिंडों में दुनिया भर में कहीं भी भेज सकते हैं मुझे इंटरनेट की कुछ अनुप्रयोगों के बारे में बताने दीजिए इंटरनेट के विभिनिक खेत्रों में अनेकों उप्योग हैं, उनमें कुछ है संचार के मामलों में इंटरनेट का प्रयोग, इमेल के द्वारा संदेश भेजने वप्राप्त करने में होता है इंटरनेट विभिनिक शेत्रों में नौकरी की उपलब्धता के विशे में सूचनाय प्राप्त करने में सहायता प्रदान करता है लोग भावी नौकरी के लिए अपना संक्षिप्त जीवन व्रतांत ओनलाइन भेच सकते हैं दुनिया भर में संग्रहित किताबें वो अन्य अध्यान सामगरी इंटरनेट के माध्यम से आसानी से खोजी जा सकती है नवीनितम, विश्वकोश, ओनलाइन उपलब्ध है इंटरनेट हमें स्वास्थ है, वो दवाई के क्षेत्र में बहुत जानकारी प्रदान करता है लोग विभिन रोगों के बारे में जान सकते हैं और सहायता प्राप्त कर सकते हैं कोई भी इंटरनेट का प्रयोग परिटन्स थलों के विशे में जानकारी प्राप्त करने में कर सकता है। इसका प्रयोग चुटियों की यात्रा, होटल, ट्रेन वह हवाई जहास के आरक्षन में कराया जा सकता है। इंटरनेट का प्रयोग कर ओनलाइन खरीददारी भी की जा सकती है. मात्र खाते का विवरन उपलब्द कराकर आप लेंदेन कर सकते हैं. आप अपने बिलों का भुकतान वो बैंक संबंधी लेंदेन भी इंटरनेट के द्वारा कर सकते हैं. इंटरनेट जोडने के लिए हमें कुछ यंत्र व नेटवर्क सेवा प्रदाता की आवश्यक्ता होती है. इंटरनेट जोडने के कुछ तरीके हैं डायल अप कनेक्शन, एकिकृत डिजिटल सेवा नेटवर्क, इंटरनेट का सीधा उपियोग, डिजिटल सब्सक्राइबर ला डायल अप कनेक्शन, डायल अप कनेक्शन इंटरनेट को जोडने के लिए टेलिफोन लाइन का प्रयोग करता है, कंप्यूटर मॉडम का प्रयोग करता है और घर की फोन लाइन को इससे जोडता है, इंटरनेट सेवा प्रदाता के मॉडम के लिए एक कॉल की जाएगी और इंटरनेट का उप्योग करने के लिए सक्षम बनाया जाएगा. यह इंटरनेट से जुढने का पहला तरीका है. एकी कृत डिजिटल सेवा नेटवर्क INSDN INSDN डायल अप कनेक्शन की ही तरह है. लेकिन यह डिजिटल फोन लाइन के माध्यम से संपर्क उपलब्ध कराता है. यह इंटरनेट वो फोन के एक ही समय उप्योग करने की अनुमती देता है. इसका प्रयोग करने के लिए आपको एक बाहरी मॉडम की आवश्यक्ता होगी. आइन, एसडी, एन सार्वजनिक टेलीफोन नेटवर्क पर व्यापक बैंडविट्थ के डिजिटल सेवा नेटवर्क प्रसारण को सक्षम बनाता है, जिसका अर्थ है कि एक समय में अधिक डेटा भेजा जा सकता है. इन्टरनेट कनेक्शन को डायल करने या इन्टरनेट में प्रवेश करने अत्वा किसी अन्य नेटवर्क की आवश्यक्ता नहीं होती है. इस तरह प्रस्तावित सेवाएं स्थाई बैंडविट्थ की उपलब्धता वक्कम विलंबता को सुनिश्यत करता है. केबल इन्टरनेट की तरह दीएसल या ब्रॉडबेंड उच्चगती इन्टरनेट सेवाएं प्रदान करता है. दीएसल तकनीक एक ही फोन लाइन पर इन्टरनेट वो बादचीत की सेवाएं बिना किसी एक को काटे एक साथ उप्योग करने की अनुमती देता है. दीएसल इन्टरनेट सेवाओं का प्रयोग मुख्यता, घरों वचोटे व्यापारिक संस्थानों में होता है. दीएसल इन्टरनेट सेवाओं केवल एक छोटे भौतिक दूरी तक ही काम करते हैं और जिन इक्षेत्रों में स्थानिय टेलिफून का बुनियादी धाचा दीएसल तकनीकी को सहारा नहीं देता, वहां काम नहीं करता है. इन्टरनेट से जोडने के लिए आपके कम्प्यूटर में तीन आधार्भूत तत्वों का होना आवश्चक है. मौडम, इन्टरनेट सेवा प्रदाता और ब्राउजर. मौडम एक यंत्र है जो कम्प्यूटर का डाटा प्राप्त करने, वह भीजने की अनुमती प्रदान करता है. यह यंत्र कम्प्यूटर के साथ जोडा जाता है. इन्टरनेट सेवा प्रदाता या ISP एक कम्पनी है जो इन्टरनेट सेवाएं उपलब्ध कराती है. ब्राउजर एक सौफ्ट्वेर है जो की सूचनाओं को खोजता है, प्रस्तुत करता है और संचालित करता है कुछ लोकप्रिय ब्राउजर हैं, मौजीला, फायरफॉक्स, गूगल क्रोम, सफारी मेरे कुछ दोस्तों के पास, मुबाईल पर इंटरनेट की सुविधा है कोई मुबाईल पर इंटरनेट की सुविधा कैसे प्राप्ट कर सकता है मोबाइल पर इंटरनेट सुविधा प्राप्त करने के लिए आपको निम्न चीजों की आवश्यक्ता होती है एक मोबाइल जो इंटरनेट का समर्थन करता हो एक मोबाइल फोन सेवा जो डेटा संचरन का समर्थन करती हो पोन पर इंटरनेट सेवाएं प्राप्त करने के लिए डेटा सेटिंग के साथ मोबाइल सेवा प्रदाता से खाता 2G, 3G वह 4G नेटवर्क का प्रयोग 2G, 3G वह 4G में G-Generation अर्थात पीड़ी को दर्शाता है G के पहले की उच संक्या, अधिक सूचनाय भेजने वह प्राप्त करने की उच क्षमता दर्शाती है अर्थात तार रहित नेटवर्क के माध्यम से उच दक्षता प्राप्त करने की क्षमता 2G नेटवर्क संकीन बैंड नेटवर्क पर आधारित होते हैं सिगनल डिजिटल प्रारूप में संचरित किये जाते हैं जो नाटकिय रूप से कॉल की गुणवत्ता में सुधार वा संचार की जटिलताओं में कमिलाते हैं। 3G तीसरी पीड़ी का मोबाइल नेटवर्क लोकप्रिय हो गया है। इसने उप्योग करताओं को मोबाइल फोन वर टैबलेट पर इंटरनेट प्रयोग करने के योग्य बना दिया है। 3G नेटवर्क पर डेटा संचरन की गती 384 Kbps से 2 Mbps होती है। 3G नेटवर्क पर अधिक डेटा संचरन की अनुमती देता है। अतह यह वाइस और वीडियो कॉल, फाइल संचरन, इंटरनेट सर्फिंग, ऑनलाइन टीवी, उच्च परिभाशा वीडियो, खेल खेलने के लिए सक्षम है। 3G उन उप्योग करताओं के लिए अच्छा विकल्प है, जो हमेशा इंटरनेट से जुड़े रहना चाहते हैं। पोरजी, चौथी पीड़ी का मोबाइल नेटवर्क के बारे में विश्वास किया जाता है कि यह भविश्य में और बहुत सारी मूल्यवर्धित सेवाएं उपलब्ध कराएगा। सभी 3G की सुविधाओं के साथ-साथ यह डेटा संचरन को 1 GBPS से 100 MBPS के मध्य पूर्ण करने वाला माना जाता है। क्या आप मुझे दिखा सकती है कि मेरे मोबाइल में इंटरनेट कैसे सेट किया जा सकता है। बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हें बताती हूँ कि कीपैड मोबाइल वो एंडरॉइड मोबाइल में इंटरनेट कैसे सेट करते हैं। सावधानी से निम्नपदों का अनुसरन करो। कीपैड आधारित फोनों में इंटरनेट का प्रेयोग। पहले मैनू का चैन करें। फिर इंटरनेट अब होम पेज खोलने के लिए या तो होम का चैन करें। अन्यथा होम स्क्रीन पर शून्य को दबा कर रुकें। आगे वेब पता दर्ज करने के लिए गो टू एड्रेस ढूंडे और पता दर्ज कर ठीक चुने। इसके बाद वेब पता दर्ज करने के लिए पते पर जाने का चैन करें और ठीक चुने। और फिर वेब खोजने के लिए खोज शब्द को दर्ज करें और फिर खोज का चैन करें। सेवा से जुडने के बाद आप ब्राउजिंग शुरू कर सकते हैं। Wi-Fi सेटिंग देखने के लिए सेटिंग पर जाएं सेटिंग वग कनेक्टिविटी का चयन करें फिर Wi-Fi का चयन करें जिस कनेक्शन से आप जुड़ना चाहते हैं उसका चयन करें यदि आवश्यक हो तो पास्वर्ट दर्ज करें इंडरोइट फोनों में इंटरनेट सेट करने के लिए सबसे पहले इंडरोइट स्मार्ट फोन वर टाबलिट की सेटिंग मेनू पर खिसके यह किसी इंडरोइट यंत्र पर अप मेन्यू के सेटिंग आइकन के माध्यम से और कभी-कभी notification बार से किया जा सकता है अब settings menu में आप बेतार और network settings ढूंडे ज्यातातर यंत्रों में अधिक या अधिक settings जो बटन उपलब्ध हो को चुने अब यदि आप बेतार वर network settings पर पहुँच जाते हैं तो आप दो तरीकों से जोड सकते हैं Mobile Internet, Wi-Fi Mobile से internet को जोडने के लिए या तो आप notification को नीचे खीच कर Mobile Data विकल्प चुन सकते हैं अत्वा आप wireless और network settings विकल्प में More Settings विकल्प चुन सकते हैं उसके बाद Mobile Network बटन पर क्लिक करें जहां पर Mobile Data चेक बॉक्स पर चेक करेंगे जब उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपका फोन Mobile Internet से जुड़ जाएगा Android फोनों में भी Wi-Fi की सुविधा उपलब्ध है दी-दी, उसे किस प्रकार जुड़ेंगे? बड़े असानी से मैं तुम्हें दिखाती हूँ कि तुम कैसे Wi-Fi सेवाओं से जुड़ोगे सबसे पहले, नोटिफिकेशन मेन्यू में उपलब्ध Mobile Wi-Fi विकल्प को चुनोगे आप आपको उपलब्ध Internet नेटवर्कों की सूची दिखाई देगी यदि आपके पास Wi-Fi नेटवर्क का विकल्प चुना हुआ है तो यह है अपने आप नेटवर्क से जुड़ जाएगा अन्यथा आपको वह Wi-Fi नेटवर्क चुनना पड़ेगा जिसे आप जोड़ना चाहते हैं यदि पास्वर्ट की आवशक्ता हो तो उसे दर्ज करें और Connect पर क्लिक करें Mobile Broadband तक्नीक जिसे Wireless Wide Area Network भी कहते हैं जो Mobile Internet से जुड़ने की सुविधा प्रदान करता है Mobile Broadband का प्रयोग करने के लिए आपको एक Data Card और एक Data Plan के साथ Mobile Broadband सुविधा प्रदाता की आवशक्ता होती है आप अपना उपकरन और Data Plan प्राप्त करने के बाद Subscriber Identity Module, SIM और SIM के लिए Mobile Broadband सुविधा का चालू होना सुनिश्चित करें जिसके चालू होने की सूचना आपको आपका Mobile प्रचालक अथवा उपकरन विक्रेता देगा प्रथम बार Broadband सुविधा संयोजित करने के लिए निम्नपदों का अनुसरन करें Notification एरिया में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोडने का विकल्प खोलें अपने फोन के Mobile Broadband पर Right क्लिक करें ततपश्चात Connect पर क्लिक करें यदि कहा जाए तो Access Point का नाम या Access String उप्योग करता का नाम वो Password टाइप करें यदि आप किसी Auto Connect सेटिंग को बदलना चाहते हैं तो उसे बदलें फिर जारी रखें पर क्लिक करें Broadband का प्रयोग करके Internet सहयोजित करने के लिए Notification एरिया में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोडने का विकल्प खोलें अपने Mobile Broadband के नाम पर क्लिक करें फिर Connect पर क्लिक करें यदि आवश्यक हो तो अपने फोन के Mobile Broadband पिन टाइप करें फिर Enter दबाएं Broadband का प्रयोग करके Internet वियोजित करने के लिए Notification एरिया में Network आइकॉन पर क्लिक करके Network से जोडने का विकल्प खोलें अपने Mobile Broadband के नाम पर क्लिक करें फिर Disconnect पर क्लिक करें मैंने सुनाए कि कोई भी अपने स्मार्टफोन को Laptop से जोड सकता है क्या ये सही है दीदी? आप बिलकुल रोहन तुम स्मार्टफोन को Laptop से जोड सकते हो स्मार्टफोन वो Laptop को जोडने या Tethering पर आपका स्मार्टफोन वास्तव में Wi-Fi Hotspot में परिवर्तित हो जाता है जिसे की आपका Laptop Access कर सकता है Android phone टाबलेट को Laptop से जोडने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करें पहले Wireless और Network Setting मेन्यो पर जाएं कुछ फोनों में Wireless Hotspot बनाने के लिए Apps मेन्यो में एप होते है अब जोडने वाले वहनिये Hotspot या इसी तरह के किसी विकल्प पर क्लिक करें आगे वहनिये Hotspot या इसी तरह के किसी विकल्प को चालू करो और Network का नाम सेट करो और अथवा Password सेट करो तब दाएं हाथ पर सबसे नीचे दिये हुए Wireless Network को Wireless Network के माध्यम से अपने Laptop के Network से जोड़े इंटरनेट के बारे में सीखना दिलचस्प नहीं था अब हम लोग मज़िदार गतिविदी में भाग लेंगे दीदी क्या आप जानती है कि हम इंटरनेट पर कुछ ढूनते समय हाइपर लिंक के सामने www क्यो लिखते हैं www का अर्थ World Wide Web होता है World Wide Web मैंने इसके विशे में बहुत सुना है क्या आप इसके बारे में और बता सकती है जरूर रोहन मैं बताती हूँ कि World Wide Web क्या है World Wide Web www वेब उपसमुच्चे है ना कि उसका पर्याए वेब पन्नों से मिलकर बनता है जिन तक वेब ब्राउजर का उपयोग कर पहुचा जा सकता है टेलनेट FTP इंटरनेट जुआ इंटरनेट रिले चाट IRC और इमेल सभी इंटरनेट का अंग है लेकिन यह सब वर्ल्ड वाइड वेब का अंग नहीं है Hypertext Transfer Protocol एक विधी है जिसका प्रयोग वेब पन्नों को आपके कंप्यूटर को स्थानांतरित करने में किया जाता है Hypertext के साथ शब्द या वाक्यांश दूसरी वेब साइट के साथ संपर्क बनाए रख सकते है Worldwide Web के अंग है Web Server Web Browser Web Page Website Web Address Web Server एक पदती है जो इंटरनेट पर अंतिम उप्योग करता तक विशेवस्तू या सेवाओं को उपलब्द कराता है Web Servers वे कंप्यूटर है जो वेब पेजों को उपलब्द कराते है प्रतेक Web Server का एक IP, पता वर डोमेन नाम होता है उदाहरन के लिए यदि आप अपने ब्राउजर में दर्ज करते हैं कि url http colon slash slash www.google.com slash index.html यह एक Web Server जिसका डोमेन नाम google.com को निवेदन भेज देता है वेब प्राउजर एक software अनुप्रेयोग है जिनका प्रेयोग वर्ल्ड वाइड वेब पर ढूनने, पुनर प्राप्त करने, विशय वस्तूं को प्रदर्शित करने में होता है इसके अतिरिक्त इसमें वेब, फोटुएं, वीडियो वा अन्य फाइलें आती है जैसे कि ग्रहक सेवक मॉडल, कम्प्यूटर पर चलने वाला वेब ब्राउजर एक ग्रहक है जो वेब सर्वर से संपर्क कर सूचना के लिए निवेदन करता है वेब सर्वर सूचनाएं वापस वेब ब्राउजर को भेज देता है जो परिनामों को कम्प्यूटर पर दर्शाता है अत्वा उन डिवाइस पर दिखाता है जो ब्राउजर को सहारा देते हैं वेब पेज वह हैं जिनसे वर्ल्ड वाइड वेब बनती है यह दस्तावेज, HTML, Hypertext, Markup, Language भाशा में लिखे जाते हैं और आपके ब्राउजर के द्वारा अनुवादित किये जाते हैं वेब पेज या तो स्थेतिक अत्वा गतिक हो सकते हैं स्थेतिक प्रिष्ट प्रतेक बार खोले जाने पर एक ही विशेवस्तू दर्शाते हैं गतिक प्रश्ट प्रतेक बार खोले जाने पर अलग-अलग विश्य वस्तू दर्श आते हैं। ये प्रश्ट आदश रूप से भाषा जैसे PHP, Perl, ASP या JSP में लिखे जाते हैं। वेबसाइट प्रश्ठों का संकलन है। एक वेब पेज एक प्रतक HTML दस्तावेज है। वेबसाइट एक दूसरे से संबंदित प्रश्टों का संकलन है। सामाने तर यह या तो एक ही विशय पर या आपस में बहुत ही मिलते जुलते विशय उपर होते हैं। वेबसाइट खोलने पर जो पहला पन्ना दिखाई पड़ता है, उसे होम पेज कहते हैं। वेब पता पते की ऐसी पंक्ती है जिसमें एड्रेस प्रोटोकोल, डोमेन नेम तथा फाइल पाथ होता है। सामाने तह इंटरनेट पर इसका प्रयोग, वेब प्रिष्ट, चित्र या अन्य दस्तावेजों के पते का विशेश उलेख करने के लिए किया जाता है। वेब प्राउजर उपियोगी अनुप्रयोग है जो वर्ल्ड वाइड वेब सूचनाओ को ढूंडने के लिए बनाए गए है। डाउनलोड, बुक मार्क और पास्वर्ड प्रबंधन वेब प्राउजर के सामाने लक्षन है। इसमें क्रियाएं जैसे स्पेलिंग चेक, सर्च इंजिन टूल बार, टाब्ड ब्राउजिंग, एडवर्टीजमिंट, फिल्ट्रिंग और HTML, एक्सेस बटन, पॉप अप और ब्लॉकिंग होती है। अब हम विभिन प्रकार के वेब ब्राउजर के बारे में सीखते हैं। विभिन प्रकार के वेब ब्राउजर हैं, इंटरनेट एक्स्प्लोरर, फायर फॉक्स, क्रोम, उपेरा, सफारी। इंटरनेट एक्स्प्लोरर, माइक्रोसोफ्ट द्वारा तयार किया गया और माइक्रोसोफ्ट विंडोज के ओरिंटिंग सिस्टम के सहाइक पैकेज के रूप में 1995 में लाया गया। यह विश्व भर में सरवादिक प्रेयोग होने वाला ब्राउजर है। यह ब्राउजर ओनलाइन संचालन अच्छा होने के साथ साथ त्वरित खोज की शंकाओं और गतिमान संरक्षा तकनीक के लिए भी अच्छा है। Firefox Mozilla से प्राप्त किया गया ब्राउजर है और वह इंटरनेट पर दूसरा सबसे प्रसिद्ध ब्राउजर है। क्या आप अपने कम्प्यूटर पर Firefox का प्रियोग नहीं करती हैं दीदी। हाँ यह वही है जो मैं अपने कम्प्यूटर में प्रियोग कर रही हूँ। Google Chrome Google द्वारा विक्सित एक वेब ब्राउजर है यह अति सुक्ष्म आकरती को परिश्कृत तक्नीक के साथ मिलाता है जिससे वेब तेज, सुरक्षित वा आसान हो जाता है। Opera Software ने 1996 में Opera ब्राउजर का विकास किया। Opera अन्य ब्राउजरों से छोटा है और ज्यादतर अन्य ब्राउजरों से बहुत तेज काम करने वाला है। यह तेज है और यह keyboard कई Windows Zoom functions वह अन्य के साथ आसानी से चलता है। यह Java वह Java रहित दो रूपों में मिलता है। इंटरनेट पर आने वाले नए लोगों के लिए आदश ब्राउजर है। Safari ब्राउजर Apple INC द्वारा विकसित किया गया है और Mac OS X में शामिल है। यह सबसे पहले जनवरी 2003 में Public Beta के नाम से जारी किया गया था। यह वेब ब्राउजर सभी नवी नतम तक्नीकों जैसे XHTML, CSS2 आदी का समर्थन करता है। तीधी, अब मुझे दिखाईए कि वेब ब्राउजर कैसे खोले। ठीक है रोहन, वेब ब्राउजर खोलने के लिए निम्न पदों का अनुसरन करो। स्टार्ट बटन पर क्लिक करो। और प्रोग्राम पर जाओ और किसी एक ब्राउजर पर क्लिक करो। ब्राउजिंग विंडो दिखेगी। सामानय तर वेब ब्राउजर निम्न में विभाजित होते हैं। टाइटल बार, web page व, web browser का नाम दिखाता है। इसमें तीन विंडो बटन होती हैं Minimize, Restore बटन या Maximize और बंद Address बार में उस वेब साइट का नाम अथवा URL जिसे आप खोजना चाहते हैं लिखें इसमें Go या Refresh और Stop बटन होता है Go बटन वेब पेज या वेब साइट को लोड करने में आपकी सहायता करता है Refresh बटन आपको वेब पेज को पुनह लोड करने में मदद करता है और Stop बटन एक्स्प्लोरर द्वारा चलाई जा रहे किसी भी अनुप्रयोग को रोकने में मदद करता है Address बार के Buy और Back वो Forward बटन होते हैं ये बटन आपको हाल ही में चलाई गई पीछे की और आगे की वेब साइट पर जाने में मदद करते हैं Menu बार पर कई विकल्प होते हैं जैसे File, Edit, View, Favorite, Tools और Help वेब पेज क्षेत्र वह क्षेत्र है जहां पर वेब साइट या वेब पेज दिखते हैं Status Bar वेब साइट वेब पेज की प्रगती या स्थिती के बारे में Waiting, Loading या Done दिखा कर बताता है Search Engine वेब साइटे हैं जिनका उदेश उस वेब साइट को ढूंडना है जिसे सूचना पाने के लिए ढूंड रहा है किन्तु उसके पास उस वेब साइट का विशिष्ट पता उपलब्ध नहीं है कुछ प्रसिद्ध सर्च इंजिन जैसे Google, Yahoo, MSN है Google सबसे प्रसिद्ध सर्च इंजिन है SEs, वेब सर्फ करने के लिए जिन इलेक्ट्रोनिक यंत्रों का प्रयोग करते हैं उन्हें रॉबर्ट या स्पाइडर कहते हैं वह www के साथ मांगी गई सूचना को ढूंडने के लिए इंटरनेट में चारों तरफ खुंगते हैं निर्देशी का वेब साइट की डारेक्ट्री का उप्योग करती है जो की हाथों से जाची वह उनमें उपलब्द सूचना के अनुसार वर्गीकृत की जाती है याहू डारेक्ट्री SE का उदाहरन है सर्च इंजिन इंटरनेट पर सूचना ढूंडने के ओजार हैं सर्च इंजिन वेब प्रिष्टों की तरह के हैं और उनको भी वेब ब्राउजर का प्रयोग कर खोलना पड़ता है साधारन ता सर्च इंजिन एक शब्द या शब्दों के समूह या विशे पर आधारित होते हैं इन शब्दों या मुहावरों को की वर्ड्स कहते हैं दीदी, हम इंटरनेट पर किसी चीज को खोजने के लिए सर्च एंजिन का प्रयोग किस प्रेकार करते हैं? www.google.co.in मानिये यदि आप ग्रामीन भारत में स्कूलों की सूचना चाहते हैं, तो नीचे दर्शाए गए कीवर्ड टाइप करें, Schools in Rural India. अब खोज शुरू करने के लिए सर्च बटन पर क्लिक करें, अथवा Enter बटन दबाएं. दिखाए गए लिंकों की सूची देखें, जिनके साथ प्रतेक वेबसाइट का संक्षिप्त विवरण भी दिखेगा. सुसंगत लिंक पर क्लिक करें. यदि आप किसी और विशे पर सूचना खोजना चाहते हैं, तो सर्च इंजिन के होम पेज पर जाने के लिए बैक बटन पर क्लिक करें. अब जो सूचना आप खोजना चाहते हैं, उसके कीवर्ड टाइप करें. फिर सर्च बटन पर क्लिक करें. विभिन वेबसाइटों के लिंक दिखेंगे. सुसंगत लिंक का चैन करें और वांचित सूचना पढ़ें. यदि आपको कोई लिंक रोचक लगे और आप उस पर दुबारा जाना चाहते हूं, तो उस पेज को आप बुक मार्क बना सकते हैं. फिर ब्राउजिंग विंडो से बाहर जाने के लिए आप सबसे उपर दाएक होने पर क्लोज बटन दबाएं. अब रोहन, मैं चाहती हूँ कि सर्च इंजन का प्रयोग करने का प्रयास स्वैम करो. बिल्कुल, केवल यह बताईए कि क्या खोजना है? ठीक है, गूगल का प्रयोग कर ग्रामीन भारत में कम्प्यूटर शिक्षा खोजो. अब तुम इंटरनेट के विशे में बहुत कुछ जानते हूँ. चलो, अब हम मज़ेदार गतीविधी में भाग लेते हैं. प्रतेक प्रश्न के लिए सही विकल्प चुने. सही है, अच्छा प्रयाज. सही नहीं है, रिप्या पुनह प्रयाज करें. सही है, अच्छा प्रयाज. सही है, अच्छा प्रयाज. सही है, अच्छा प्रयाज.